नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Seema ki में। आज Rasoi Seema ki में बन रही है गर्मियों की स्पेशल रेसिपी, वो है दही तड़का राइस। दही तड़का राइस बनाने के लिए मैंने पहले से चावल को बॉईल करके ले लिया है और ये वाली रेसिपी आप कोई से भी चावल से बना सकते हैं, जो भी आप खाते हो घर में उससे। मैंने डेढ़ कप बॉईल चावल लिए हैं तो डेढ़ कप ही इसमें हम दही डालेंगे। तो पहले एक कप डाल के मिक्स कर लेते हैं। इस बार गर्मियों में ये दही तड़का राइस एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएंगे। चलिए तो मैंने इनको मिक्स कर लिया है, तो अब आधा कप दही डाल के और मिक्स कर लेंगे। ये दही तड़का राइस में थोड़ा दही ज़्यादा ही पड़ता है। dahi chawal को मैंने बढ़िया से मिला लिया है, तो बस इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। और ये देखिए dahi chawal बिल्कुल ऐसे होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा और ज़्यादा पसंद हो तो आप थोड़ा और दही डाल सकते हैं। वैसे परफेक्ट मेजरमेंट है, दोनों चीज़ें बराबर। अगर आप एक कप चावल ले रहे हैं तो एक कप ही दही लें। चलिए तो इन्हें साइड हटा देंगे और इनमें तड़का लगाने की तैयारी कर लेंगे। सबसे पहले मैंने एक पैन में दो छोटा चम्मच घी लिया है। घी के गर्म होते ही मैंने इसमें दस बारह काजू डाल दिए हैं। इन्हें बढ़िया से फ्राई कर लेंगे और इनका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है दही तड़का राइस में। इनको फ्राई करते समय हीट को लो रखा है मैंने, इसलिए ये अंदर तक बढ़िया से फ्राई हो जाएं। चलिए तो काजू फ्राई हो गए, इनको निकाल लेते हैं। और इसी पैन में मैंने एक मुट्ठी के बराबर मूंगफली डाली है, तो इनको भी बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। मूंगफली को भी लगातार चलाते हुए मैंने बढ़िया से फ्राई कर लिया है और ये बहुत बढ़िया फ्राई हो गई हैं। इनमें बीच में स्पॉट से आने लगे हैं, तो बस इन्हें भी निकाल लेंगे। अब वो सेम पैन है और मैंने घी भी नहीं लिया, इसमें बचा है, इसी घी में एक चम्मच भर के सरसों डालेंगे। सरसों को थोड़ा सा चलाएंगे और इसे बढ़िया से चटकने तक पका लेंगे। सरसों के चटकते ही आधा चम्मच इसमें जीरा डालेंगे और एक बड़ा चम्मच भर के चना दाल डालेंगे। इसका बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आपको पसंद हो तो आप उड़द दाल भी डाल सकते हैं। चना दाल को बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका लेंगे। ये देखिए दाल बहुत बढ़िया से पक गई है, तो अब दो चुटकी के बराबर हींग डालेंगे। तीन लाल मिर्ची को मैंने बीच से तोड़ के लिया है, इनको भी डाल देंगे। चार हरी मिर्ची डाली है, क्योंकि इसमें हम लाल मिर्ची नहीं डालेंगे, इसलिए खूब सारी मिर्ची यहीं पे डाल देंगे। दस से बारह कड़ी पत्ते लिए हैं, इन्हें भी डाल देंगे और सारी चीज़ों को बढ़िया से पका लेंगे। चलिए तो फिर सारी चीज़ें बढ़िया से पक गई हैं, गैस को यहीं पे बंद करेंगे और तड़का हमारा बनकर तैयार है। इसे अब हम चावलों में लगाएंगे और इसको सारे चावलों में बढ़िया से मिला लेंगे। मैंने यहाँ पर घी से तड़का लगाया है, आप ऑयल से भी लगा सकते हैं, लेकिन घी से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है चावलों में। अब जो हमने काजू और मूंगफली फ्राई करके रखी थी ना, उन्हें भी यहीं पे डाल देंगे और बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब इनका बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। इससे बहुत बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है इन वाले चावलों का। तो हरा धनिया का तो आप ज़रूर इस्तेमाल करें। तो तैयार हैं हमारे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाले और सभी को बहुत ज़्यादा बड़ों से लेके बच्चों को पसंद आने वाले दही तड़का राइस। तो एक बार इन्हें बनाना तो ज़रूर बनता है इन गर्मियों में। अगर आपको ये दही तड़का राइस की वीडियो पसंद आए ना तो एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.